यह अध्याय समझने से पहले थोड़ी सी पूर्व पीठिका समझना आवश्यक है कि महाभारत का यह युद्ध जो हुआ, इसका मूल कारण क्या है। शंतनु एक राजा है, शंतनु के पुत्र है देवव्रत, यानी जिन्हें हम भीष्माचार्य नाम से जानते हैं। ये देवव्रत को पता चला कि मेरे पिताजी आजकल ठीक से खाना नहीं खाते, ना सोते हैं, कुछ तो तकलीफ है इनके मन में। और जब उन्होंने जाना कि इनके मन की तकलीफ यह है कि ये सत्यवती के साथ विवाह करना चाहते हैं। अब वो जमाना था जब अनेक विवाह हुआ करते थे, लेकिन सत्यवती के पिता ने एक शर्त रखी थी कि सत्यवती के पुत्र ही हस्तिनापुर के राजा बनेंगे, तभी सत्यवती आपसे विवाह करेगी। और देवदत्त बड़ा पुत्र होने के कारण हस्तिनापुर के सिंहासन पर देवव्रत का यानी भीष्माचार्य का प्रथम अधिकार था। यह बात जैसे ही देवव्रत को पता चली, उसने प्रतिज्ञा की कि मैं विवाह नहीं करूंगा, ना ही मैं कभी हस्तिनापुर के सिंहासन पर बैठूंगा। और तो और, और एक प्रतिज्ञा थी, ये तीन प्रतिज्ञा एक साथ कर दी कि मैं हस्तिनापुर के सिंहासन पर बैठूंगा नहीं, मेरे बच्चे भी बैठने का सवाल खड़ा नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं विवाह करूंगा नहीं, और हस्तिनापुर के सिंहासन की अजन्म सेवा मैं करूंगा। ये तीन प्रतिज्ञाएं देवव्रत ने की, ब्रह्मचर्य धारण किया और राजा शांतनु का विवाह सत्यवती के साथ हुआ। सत्यवती को दो पुत्र हुए, एक का नाम था चित्रांगद और एक का नाम था विचित्रवीर्य। इस सत्यवती को पहले से, विवाह के पहले भी एक पुत्र पराशर मुनि से हुआ है और उसका नाम है krishna द्वैपायन व्यास। यही आगे जाकर के वेद व्यास नाम से, महर्षि व्यास नाम से जाने गए। अब ये सारी जो चीजें हैं ये मालूम होना इसलिए चाहिए कि ये जो चित्रांगद है ये बड़ी अल्प आयु में ही लड़ते लड़ते मर गया और विचित्रवीर्य को राजा बनाया गया। ये राजा बनाने का काम किया है देवव्रत यानी भीष्माचार्य ने, और विचित्रवीर्य की शादी करने के लिए, उसका विवाह करने के लिए देवव्रत भीष्म ने आक्रमण कर दिया काशी राजा पर।
उसकी तीन लड़कियाँ थी, अंबा, अंबालिका और अंबिका। ये तीन लड़कियाँ वहाँ से उठा के ले आए। तो अंबा जो थी उसने कहा कि मेरा तो पहले से मन किसी और के साथ जुड़ा हुआ है, तो मेरा विवाह आप कैसे कर रहे हैं? शाल्य के साथ में मैं प्रेम करती हूँ, तो आप मुझे छोड़ दीजिए। तो भीष्म ने ये अंबा को छोड़ दिया शाल्य के पास, लेकिन शाल्य ने उसे स्वीकार नहीं किया, क्योंकि भीष्म उसे जीत कर ले गए थे, तो शाल्य ने स्वीकार नहीं किया। अंबा ने बड़ी प्रार्थना की भीष्म से कि ठीक है, अब जब मेरा स्वीकार नहीं हुआ है तो आप ही मेरे साथ विवाह कर ले। भीष्म ने कहा नहीं, मैं तो अजन्म ब्रह्मचारी रहूँगा। और फिर इस अंबा ने जाके घोर तपस्या की और तपस्या करके उसने वरदान प्राप्त किया कि मेरा जो अपमान हुआ है भीष्म के द्वारा, उसका बदला लेने के लिए मुझे पुनर्जन्म चाहिए। अंबिका और अंबालिका, इन्हें विचित्र वीर्य से पुत्र प्राप्त नहीं हुआ, और इसलिए सत्यवती ने अपने पहले पुत्र व्यास को बुलाया और व्यास के आने से, उनके तपोबल से ये पुत्र प्राप्त हुए अंबा और अंबालिका को। लेकिन उनका तेज अंबा सह नहीं पाई, अंबालिका सह नहीं पाई, उसने वो सफेद हो गई, डर गई। उससे जो प्राप्त पुत्र है उसका नाम है पांडु। और अंबिका जो है वो अंबिका से, अंबिका ने जब वेदव्यास को देखा तब उसने तो आँखें बंद कर ली, और इसलिए जो पुत्र हुआ वो दृष्टिहीन पुत्र हुआ, जिसका नाम है धृतराष्ट्र। और कौरव जो है वो धृतराष्ट्र के सौ पुत्र और पांडव जो पाँच है वो पंडु के पाँच पुत्र। तो ये सब हम लोगों को थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। और ये युद्ध आरंभ क्यों हुआ ये भी पता है आपको। वैसे देखा जाए तो ना तो पांडु और ना ही धृतराष्ट्र वास्तव में इस कुरुवंश से थे, क्योंकि अंबालिका और अंबिका इनसे ये प्राप्त है और पिता है महर्षि वेदव्यास। तो कुरुवंश से उनका रक्त का नाता नहीं है। और इस समय कुरुवंश से भीष्माचार्य के अलावा और भी कोई जिंदा है, लेकिन सत्यवती सत्यवती ने भीष्म को प्रार्थना की कि आप ही संभालिए राज्य को, आप राजा बन जाइए, मेरे कारण आपने प्रतिज्ञा ली थी, मैं आपकी प्रतिज्ञा से आपको मुक्त करती हूँ। लेकिन भीष्म प्रतिज्ञा शब्द सभी भाषाओं में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उसका कारण यह है कि वो अड़िग थे अपनी प्रतिज्ञा के ऊपर कि ना मैं ये काम नहीं करूँगा।
पांडु क्योंकि बड़े अशक्त थे, इसलिए धृतराष्ट्र को राजा बनाया गया, एक अंध व्यक्ति को हस्तिनापुर का राजा बनाया गया। इसका कारण था भीष्म को यह पता था कि जब तक मैं हूँ तब तक कोई चिंता नहीं, और इसलिए इस अंध राजा को राजा तो बनाया गया, लेकिन यह धृतराष्ट्र निकला अपने नाम जैसा। ये राष्ट्र को, उस राज्य को ऐसे पकड़ के बैठ गया, जकड़ के बैठ गया धृति के साथ में, धृतराष्ट्र हो गया। तो इसने, पांडवों ने जब कहा कि हमें भी हमारा अधिकार चाहिए, तो आधा आधा राज्य का बंटवारा हुआ, और आधे राज्य के बंटवारे में जो खांडव वन है, जहाँ केवल जंगल ही जंगल था, निर्मनुष्य इस प्रकार का जंगल, ऐसी आधी भूमि जहाँ से कोई राजस्व आना नहीं था, क्योंकि लोग ही नहीं थे तो कहाँ से पैसा आता, ऐसी भूमि इनको दे दी गई। पांडवों ने वो भी शिरोधार्य माना और वो खांडव वन चले गए, और खांडव वन को उजाड़ कर वहाँ पर उन्होंने इंद्रप्रस्थ बनाया। वो इतना सुंदर इंद्रप्रस्थ बनाया कि हस्तिनापुर से ज्यादा सुंदर था वो। लेकिन फिर वहाँ जाकर दुर्योधन के मन में यह आया कि अरे ये तो मेरे पास चाहिए, और फिर शकुनी ने कहा ये मैं कर सकता हूँ, और शकुनी ने अपनी कपटी चाल से ऐसे फांसे उल्टे फेंके कि पांडवों को पराजित होना पड़ा। बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास लेना पड़ा। जब तेरह वर्ष बाद वो वापिस आए तो उन्होंने अपना राज्य फिर मांगा, नहीं दिया। तो krishna गए, krishna ने कहा पाँच गाँव दे दीजिए। तब जाकर दुर्योधन ने कहा एक इंच भी भूमि नहीं, सुई के अग्रभाग पर आएगी इतनी भी भूमि नहीं देंगे। और यहीं से उस युद्ध का आरंभ हुआ, क्योंकि ये जो अधर्मी दुर्योधन है, जिसने पहले तो झूठा खेल खेला, द्रौपदी का चीरहरण किया, और अब ये भाषा की कि सुई के अग्र पर भी आएगी इतनी जमीन में नहीं दूँगा, तो युद्ध का आरंभ हुआ।